नमस्ते, आज का हमारा टॉपिक है इलेक्ट्रोमैकेनिकल सिस्टम्स, विद्युत यांत्रिक निकाय। उसके अंदर हम पढ़ेंगे ballistic galvanometer, प्रक्षेप धारामापी। तो आप लोगों को पहले पता होगा कि galvanometer हमारा क्या होता है, उसको हम लोग नॉर्मली जी से डिनोट करते हैं। वो एक ऐसा डिवाइस होता है जो कि किसी भी सर्किट के अंदर से करंट का फ्लो हो रहा है तो उसको डिटेक्ट करने के लिए काम में आता है। तो ballistic galvanometer एक ऐसा डिवाइस होता है जो एस्टिमेट करता है कि क्वांटिटी ऑफ चार्ज जो फ्लो हो रहा है उस किसी सर्किट से वो कितना है। ये डिपेंड करता है कि हमारा एक कॉइल है उसके अंदर कितना डिफ्लेक्शन हो रहा है, उतना ही उसके अंदर से चार्ज फ्लो हो रहा है। इस प्रिंसिपल पे ये वर्क करता है। तो देखिए, ये एक हमारा ballistic galvanometer का सर्किट है। इसके अंदर नॉर्थ एंड साउथ पोल है हमारे पास मैग्नेट्स के। एक तार वायर से हम लोगों ने वो बनाई हुई है कॉइल, उसके बीच में हमने आयरन कोर रखी हुई है और यहाँ नीचे उसकी उसी वायर की स्प्रिंग है, उससे हम लोगों ने कोई मास कनेक्ट किया हुआ है। तो ये ऐसा पूरा सर्किट डायग्राम होता है। अब देखिए, जब इसके अंदर से हम लोग कुछ भी करंट का फ्लो करेंगे तो करंट के फ्लो की वजह से यहाँ पे क्या होगा, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स होगा, तो उसकी वजह से यहाँ पर स्प्रिंग ये कॉइल है वो अपनी थोड़ी सी रोटेट करेगी। तो कॉइल के रोटेट करने की वजह से स्प्रिंग के अंदर हमारे पास कपल इंड्यूस होगा। उस कपल की जो डायरेक्शन होगी वो इसके घूर्णन की जो डायरेक्शन उसके अपोजिट होगी, इसलिए हम लोग इस कपल को बोलते हैं रेस्टोरिंग कपल। इस कप, बलयुग्म को हम लोग बोलते हैं प्रत्यानयन बलयुग्म, क्योंकि इसकी जो डायरेक्शन होती है वो अपोजिट होती है जो रो-, रोटेशन है उस कॉइल उसके डायरेक्शन से, इसलिए। तो जो टॉर्क हमारा होगा प्रत्यानयन बल की वजह से जो बलाघूर्ण लगेगा हमारा वो हो जाएगा माइनस सी थीटा के इक्वल, जहाँ पे सी की वैल्यू हम लोग इस तरीके से निकाल सकते हैं पाई ईटा आर रेस्ट पावर फोर अपॉन टू एल के इक्वल। तो वहाँ जहाँ पर एल क्या है हमारे पास, तार की लंबाई, ईटा क्या है हमारे पास, मॉडुलस ऑफ रिजिडिटी, दैट मीन्स पदार्थ की का दृढ़ता गुणांक। तो देखिए हमारे पास उसके च-, अलावा दो और डिफ्लेक्टिंग कपल्स लगते हैं हमारे पास। एक तो पहला चीज़ है मैकेनिकल फोर्सेस की वजह से, दैट मीन्स कि कोई भी श्यान बल या फिर एयर रेजिस्टेंस है उसकी वजह से हमारे पास कोई डिफ्लेक्शन फोर्स आ सकता है, उसको हम लोग लिखते हैं माइनस गामा डी थीटा और डी टी के थ्रू, जहाँ पे गामा हमारे पास क्या है, अवमंदन गुणांक, डैम्पिंग कांस्टेंट। दूसरा हमारे पास होता है क्लोज सर्किट के अंदर इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्सेस की वजह से भी अवमंदन आ सकता है हमारे पास, उसको हम लोग बताते हैं minus M upon R D theta और डी टी के से। इसको हम लोग, इस वाले अवमंदन को हम लोग इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग भी बोलते हैं, जहाँ पे एम की वैल्यू हमारे पास क्या है, एम एक कांस्टेंट होता है जो कि मैग्नेटिक फ्लक्स और कॉइल का जो एरिया है उस पर डिपेंड करता है, और आर हमारे पास वैसे ही प्रतिरोध होता है। तो देखिए रिजल्टेंट जो टॉर्क होगा हमारे पास कुंडली में जो परिणामी बलगुण होगा वो हो जाएगा minus C theta minus gamma D theta over D T minus M upon R D theta over D T के इक्वल। तो ये वाली जो इक्वेशन होगी बलाघूर्ण की वो I D two theta over D T square के इक्वल होता है, इस वजह से हम लोग इसको इस तरीके से लिख सकते हैं। अब इसको हम लोग सिंप्लीफाई करेंगे तो देखिए डी थीटा और डी टी वाले टर्म्स को कॉमन ले लेंगे, इन सारे को इधर लेफ्ट, लेफ्ट हैंड साइड में लेकर जाएँगे और सिंप्लीफाई करेंगे तो हमारे पास आएगा D two theta over d t square plus one upon m gamma plus M by R d theta over d t plus C upon I theta equal to zero के इक्वल अब इस वाले को तो हम लोग लिख देंगे टू are के इक्वल इसको हम लोग ओमेगा नॉट स्क्वायर के इक्वल लिख देंगे तो हमारे पास ये वाली इक्वेशन आती है। देखिए, ये वाली इक्वेशन आपको बहुत सिमिलर लग रही होगी। ये आपकी डैम्पिंग जो होती है, उसके लिए इक्वेशन होती है। ये इक्वेशन है damped angular simple harmonic oscillator की। तो इसका जो सॉल्यूशन हम लोगों ने, क्योंकि पहले पढ़ा हुआ है, वो होता है e raised power minus R T A e raised power t R square minus omega naught square plus B e raised power minus t R root of R square minus omega naught square के इक्वल तो हम, यदि हम लोग मानते हैं कि टी इक्वल टू ज़ीरो पे थीटा इक्वल टू ज़ीरो है तो उससे हम लोग ए और बी की वैल्यूज निकालने का ट्राई करते हैं इन केस तो ए प्लस बी हमारे पास इक्वल टू ज़ीरो आएगा। That means B equal to minus A वो वाली वैल्यू हम लोग इस इक्वेशन पुट करेंगे तो हमारे पास आ जाएगा theta equals to A e raised power minus R T e raised to power t root of R square minus omega naught square minus e raised power minus t root of R square minus omega naught square तो ये हमारे पास इक्वेशन आ जाती है थीटा की हमारे पास। अब देखिए इसमें हमारे पास तीन केसेस हो सकते हैं। डैम्पिंग हमारे पास जो तीन केसेस नॉर्मली होते थे वही है। पहला केस जब आर ज़्यादा है ओमेगा नॉट से, वो वाला केस होता है हमारा हाई डैम्पिंग का। दूसरा जब आर इक्वल है ओमेगा नॉट के, वो वाला केस होता है हमारा क्रिटिकल डैम्पिंग का। अब जब तीसरा है R less than omega naught हो, वो होता है हमारा लो डैम्पिंग वाला केस। लो डैम्पिंग वाला ही हम लोग नॉर्मली बहुत सी जगहों पे काम में आता है हमारा। तो देखिए हाई डैम्पिंग वाले केस में देख सकते हैं हम लोग ऊपर वाली इक्वेशन से gamma plus M upon R है वो ज़्यादा होगा two root of C I से। तो इस वाले केस के अंदर हमारे पास क्या होता है कि वो जो थीटा की वैल्यू है वो मैक्सिमम होएगी, उसके बाद में एक्सपोनेंशियली चरमघाती के रूप से डिक्रीज होने लग जाती है। मतलब एक थीटा मैक्सिमम तक पहुंचेगा, उसके बाद में डिक्रीज होने लग जाएगा। इस वाले मोशन को हम लोग बोलते हैं डेड बीट, that means रुद्ध दोलित। दूसरा हमारे पास होता है क्रिटिकल डैम्पिंग। उस केस में क्या होगा, gamma plus M upon R equal होगा two root of C I के इक्वल। That means इस केस में यांत्रिक अवमंदन जो हमारा होगा, मैकेनिकल डैम्पिंग, वो कम होगी विद्युत चुंबकीय अवमंदन से, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक डैम्पिंग से। इस टाइम पे भी हमारे पास क्या होगा कि थीटा जो कॉइल है वो डिफ्लेक्ट होगी थीटा मैक्सिमम तक, उसके बाद में वो वापस अपने स्टेबल पोजीशन पे आ जाती है। बस उसके अंदर क्या होता है, ऑसिलेशंस नहीं होते उस स्टेबल पोजीशन पे आने के टाइम पे, बस एक बार में ही वो स्टेबल पोजीशन पे आ जाएगी। थर्ड केस होता है हमारे पास R less than omega naught का, वो होता है लो डैम्पिंग वाला केस। उस केस में क्या होगा हमारे पास gamma plus M upon R की वैल्यू जो होगी वो less than root of two C I के इक्वल होगी। तो इस केस में क्या होगा, हमारा ऑसिलेशन स्टार्ट होते हैं, चार्ज जैसे जैसे चार्ज का फ्लो होगा उस कॉइल के अंदर से वैसे वैसे हमारे ऑसिलेशन स्टार्ट होंगे। इस केस के अंदर आई और आर की वैल्यू है वो ज़्यादा होनी चाहिए और गामा और एम की वैल्यू है वो कम होनी चाहिए। तो इससे हमारे पास ओवरऑल इक्वेशन आ जाती है theta equal to theta naught e raised power minus R T sine omega T. इसका यदि हम लोग कर्व बनाते हैं तो यही है एक्सपोनेंशियल डिक्रीज हो रहा है उसका एम्पलीट्यूड, लेकिन उसमें ऑसिलेशन चल रहा है, तो उसका ये डैम्पिंग वाला कर्व जो होता है वैसा ही ये वाला बनेगा हमारे पास। अब देखिए थीटा वन के टाइम पे इसका जो टाइम था वो टी बाई फोर के इक्वल था। थीटा टू के टाइम पे इसका क्या था? थ्री टी बाई फोर के इक्वल था। थीटा थ्री पे हमारा टाइम था फाइव टी बाई फोर के इक्वल। तो इससे हम लोग ऐसे लिख सकते हैं, theta one equal to theta naught e raised minus R T था हमारे पास, तो e raised minus R T by four. Theta two equal to theta naught e raised minus three R T by four. Theta three equal to theta naught e raised minus three five R T upon four. तो हम लोग ये जब theta one upon theta two करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा? E raised power R T by two. Same way में जब theta two upon theta T करते हैं हम लोग, तब भी हमारे पास क्या था? E raised power R T upon two. तो उसको हम लोग लिख सकते हैं डी के इक्वल। तो देखिए, और आर हम टू are हमारे पास इक्वल होता है वन अपॉन टो के इक्वल। तो इससे हम लोग इस वाले को लिख सकते हैं e raised power T upon four tau equals to D. तो यहाँ पर डी जो आता है हमारे पास वो क्या है, एक तरीके से देख सकते हैं कि कितना उसमें डिक्रीमेंट आ रहा है हर थोड़ी देर में। तो डी हमारा होता है अपक्षय डिक्रीमेंट, और लॉगरिथमिक डिक्रीमेंट यदि हम लोग को निकालना होगा तो हम लोग क्या करेंगे, सिंपली बस इसका लॉग ले लेंगे। तो लैम्डा हमारे पास हो जाएगा logarithm of with base E of D equals to T upon four pi. अब हम लोगों ने माना कि T equals to theta one, theta equals to theta one है, T equals to T by four pi, तो उससे हमारे पास आ जाएगा theta naught upon theta one equals to e raised power R T upon four. तो ये हमारे पास किसके इक्वल होगा, e raised power lambda by two के इक्वल। तो हमारे पास इक्वेशन आ गई theta naught equals to theta one e raised power lambda by two. अब e raised power lambda by two है, उसको हम लोगों ने एक्सपेंड कर दिया। तो देखिए ये हमारा एक्सपेंशन हो जाएगा e raised power lambda one का। तो ये हम लोगों ने माना कि आगे वाले टर्म्स को यदि हम लोग नेग्लेक्ट कर सकते हैं तो उस टाइम पे हमारे पास आएगा theta naught is similar to theta one one plus lambda by two के। देखिए अब हम लोगों को यदि theta one and theta N के बीच में रिलेशन निकालना है तो वो भी सिंपल है, theta one upon theta N है, theta one upon theta two into theta two upon theta three, इस तरीके से हम लिख सकते हैं theta N upon theta N minus one upon theta N. तो ये हमारे पास इक्वल होगा e raised power N minus one lambda के इक्वल। तो इससे पर हमारे पास आ जाएगा lambda equals to two point three zero three upon N minus one logarithm of with base ten theta one upon theta N. अब यदि हम लोग करंट फ्लो के थ्रू बात करते हैं तो हम लोगों को जैसे पता है कि यदि galvanometer के अंदर जो करंट फ्लो हो रहा है किसी कॉइल में से, तो उसमें जो टॉर्क लग रहा है वो इक्वल होता है हमारे पास एन ए बी आई के इक्वल। तो वो इक्वल होता है D J upon D T के। तो इससे हमारे पास जे की वैल्यू हो जाएगी I omega prime D J upon D T. तो इसको देखिए इधर की साइड लेकर जाएंगे हम लोग और इंटीग्रेट करेंगे ए एन ए बी, तो हमारा टाइम इंडिपेंडेंट टर्म्स है तो इस वजह से इंटीग्रेट करेंगे तो I D T zero to T हो जाएगा। तो हमारे पास जीरो से टी के लिए I D T निकालो तो हमारे पास वो क्या होगा, कितना चार्ज फ्लो हुआ है हमारे पास, तो एन ए बी क्यू हो जाएगा हमारे पास ये वाली इक्वेशन डायरेक्टली, जहाँ पे एन हमारे पास क्या है, नंबर ऑफ टर्न्स जो होंगे कॉइल्स के अंदर, कुंडली में फेरों की संख्या होगी। ये होगा हमारे पास कुंडली का अनुप्रस्थ काट, बी होगा चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता, क्यू होगा हमारे पास प्रवाहित आवेश का मान, charge, amount of charge flowing. तो इन केस माना हम लोगों ने कि काइनेटिक एनर्जी जो हम लोगों ने गेन की इस टाइम पे वो हाफ आई ओमेगा स्क्वायर के इक्वल है, और इस टाइम पे हम लोग कोई भी डैम्पिंग नहीं थी, तो उससे हमारे पास क्या जाएगा, ओनली वो वाला ही बचेगा, फर्स्ट वाला जो था हमारे पास deflection C theta D theta के को इंटीग्रेट करेंगे जीरो टू थीटा नॉट, तो हमारे पास वो आती है half C theta naught square. इसको हम लोग सिंप्लीफाई कर सकते हैं ओमेगा की वैल्यू वहाँ ऊपर से डालकर, ओमेगा प्राइम की वैल्यू तो हमारे पास वो यहाँ पे डालेंगे तो हमारे पास ये वाली बन जाएगी इक्वेशन। इससे हम लोग क्यू की वैल्यू सिंप्लीफाई करके निकाल सकते हैं, C I upon N square A square B square Q naught square equals to I upon C, C square upon N A B का स्क्वायर थीटा नॉट का स्क्वायर। तो इससे क्यू स्क्वायर हमारे पास आ गया, तो क्यू भी हमारे पास स्क्वायर रूट करेंगे हम लोग निकाल सकते हैं, root of I upon C, C upon N A B theta naught. देखिए अब हम आप लोगों ने सबसे पहले भी पता, पता होगा आप लोगों को कि टाइम पीरियड जो हमारा होता है वो होता है two pi root of I by C के इक्वल। दैट मीन्स कि जो हमारा चार्ज होगा यदि हम लोग उसको टाइम पीरियड की फॉर्म में लिखेंगे तो हमारे पास होगा T upon two pi C N A B theta naught के equal. That means T upon two pi C upon N A B theta one one plus lambda by two. इस पूरी टर्म है हम उसको यदि के के इक्वल लिख देते हैं तो ये होता है हमारे पास बैलिस्टिक कांस्टेंट। तो हमारे पास क्यू क्या हो जाएगा, K theta one one plus lambda upon two के इक्वल। यहाँ पे हमारा ballistic galvanometer का टॉपिक है वो कंप्लीट होता है। Thank you.